नमस्कार, capital TV का खास शो बात तो चुभेगी देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। आज लेकर आई हूं एक ऐसी बात जो कुछ बड़े नेता और कुछ पार्टियों को बहुत चुभेगी। आज बताऊंगी एक ऐसी बात जो मोदी विरोधियों के दिल पर लगेगी। आज बताऊंगी कि 2024 का लोकसभा चुनाव किन किन बड़े बड़े नेताओं के लिए आखिरी चुनाव रहा। इन नेताओं की लिस्ट में कुछ तो ऐसे हैं जो मुख्यमंत्री की कुर्सी पर अभी विराजमान हैं, तो कुछ बड़े नेता हैं, तो कुछ ऐसे हैं जो विपक्ष के बड़े चेहरे हैं, कुछ बीजेपी के भी बड़े नेता हैं। तो चलिए शो की शुरुआत करते हैं, नेताओं की लिस्ट पर बात करते हैं और शो के अंत में इस पर भी बात करेंगे कि क्या PM Modi 17 सितंबर 2025 को 75 वर्ष के होने पर वो राजनीति से संन्यास लेंगे या नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं। किसी भी राजनेता से उसके प्रोफेशन के बारे में पूछिए, वो सफल हो या असफल, सरकार में हो या विपक्ष में, सब राजनीति को समाज सेवा बताते नहीं थकते। भारत में राजनीति का मतलब समाज सेवा है, करियर नहीं। विरला ही कोई राजनेता होगा जो राजनीति को अपना करियर बताता मिलेगा। अगर राजनेता थोड़ा संजीदा हुआ, दूसरे शब्दों में कहे कि थोड़ा चतुर हुआ, तो समाज सेवा के साथ साथ देश सेवा को भी जोड़ देता है। ये करियर की चमक ही है कि आज ऊंचे ऊंचे पदों पर रहे लोग retirement के बाद राजनीति में आ रहे हैं, मंत्री भी बन रहे हैं। खैर, भारतीय राजनीति में भी retirement की उम्र को लेकर चर्चाएं होती रहती हैं। साल 2014 में केंद्रीय सत्ता में वापसी के बाद बीजेपी ने सम्मानजनक retirement का एक नियम बनाया। 70 साल से ज्यादा आयु वाले नेताओं को मार्गदर्शक मंडल में भेज दिया। इसे भारत में दो तरह से देखा गया। एक वर्ग का मानना था कि मार्गदर्शक मंडल में शामिल करके वरिष्ठ नेताओं को उनके वाजिब हक से वंचित किया गया। वहीं दूसरे वर्ग का मानना था कि बीजेपी ने ऐसा करके भावी राजनीति को बेहतर बनाने की तैयारी की है। और आज की राजनीति को देखिए, जब किसी नेता के सामने retirement की बात होती है तो उसे लगता है कि उसकी सफलता और ऐश्वर्य को सीमित किया जा रहा है। राजनीति से retirement पर कई तरह की बातें होती हैं, कई चर्चाएं भी होती है, पर एक पहलू ये भी है कि जब तक जान सलामत रहे लोग राजनीति से जुड़े रहते हैं। पर आज हम अपने शो में आपको बताएंगे कि आखिर वो कौन-कौन से बड़े नेता हैं जिनका 2024 का ये लोकसभा चुनाव आखिरी चुनाव होगा।
सबसे पहले इस लिस्ट में किसी का नाम है तो वो है उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक का। बीजद के प्रमुख नवीन पटनायक ने 5 मार्च 2000 को उड़ीसा के सीएम के रूप में कार्यभार संभाला और तब से लेकर अब तक वो राज्य के सीएम बने हुए हैं। 24 वर्षों के कार्यकाल में उन्होंने राज्य में स्वास्थ्य, शिक्षा, रोजगार के अवसरों के क्षेत्र में कई महत्वपूर्ण कदम उठाए। लगातार इन्हें जनता का आशीर्वाद मिलता गया, जो भारतीय राजनीति में दुर्लभ है। इन्होंने राज्य की जनता के लिए जो काम किया उसका आशीर्वाद भी उन्हें भरपूर प्राप्त हुआ। अपनी पार्टी को नवीन नई ऊंचाइयों पर ले गए। कांग्रेस हो या बीजेपी, नवीन पटनायक ने दोनों दलों से अच्छा संबंध रखा ताकि राज्य के विकास में बाधा पैदा न हो। पर इस बार का लोकसभा चुनाव नवीन पटनायक के लिए भी काफी चुनौतीपूर्ण और अहम है। एक तो नवीन पटनायक की उम्र जो कि 77 वर्ष है, उनके स्वास्थ्य को लेकर भी बड़े सवाल खड़े हो रहे हैं और इस बार के लोकसभा चुनाव में बीजेपी पूरी तैयारी के साथ उड़ीसा में उतरी थी और बीजद को कड़ी टक्कर मिलने की पूरी उम्मीद है। PM Modi से लेकर Amit Shah तक सभी नवीन पटनायक पर जमकर हमला बोलते नजर आते हैं। अगर इस चुनाव में बीजद हार जाती है तो इसे नवीन पटनायक की लंबी राजनीतिक करियर का अंत माना जाएगा। लेकिन अब ये बात हर कोई जानता है कि उड़ीसा में सरकार अब नवीन पटनायक नहीं बल्कि पूर्व आईएएस अधिकारी वीके पांडियन चलाते हैं। पांडियन को नवीन पटनायक का बेहद खास माना जाता है। बढ़ती उम्र के कारण नवीन पटनायक को स्वास्थ्य संबंधी दिक्कतें भी आने लगती हैं। तो अब देखना होगा कि क्या पांडियन नवीन पटनायक के उत्तराधिकारी बनते हैं या फिर नहीं। अब एक और मुख्यमंत्री का नाम है जिनका ये लोकसभा चुनाव आखिरी हो सकता है और वो नाम है बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का। लगभग पिछले 18 वर्ष से नीतीश सीएम है। उन्होंने बिहार को अपने पहले कार्यकाल में सुधारा, लेकिन 2010 के बाद बिहार के विकास को लेकर उनका फोकस ही हिल गया। इस कारण बिहार को काफी ज्यादा नुकसान हुआ। आज भी बिहार के युवा नौकरी की तलाश में दर दर की ठोकरें खाते हैं। आज भी जहरीली शराब का कहर बिहार में देखा जाता है। नीतीश कुमार अब पहले की तरह एक एक्टिव सीएम की जिम्मेदारी नहीं निभा रहे, ग्राउंड पर नजर नहीं आ रहे। एक तो पलटी मारने की कहानी उनकी ऐसी है जो जनता भी अब नीतीश कुमार से भरोसा खो बैठी है। भूलने की बीमारी एक अलग हो गई है, बोलना कुछ चाहते हैं, बोल कुछ और देते हैं। और पिछले विधानसभा चुनाव में उन्होंने कहा था कि ये हमारा आखिरी चुनाव है, हमने आपके लिए इतना कुछ किया है, लास्ट बार हमारा साथ दे दीजिए। हाल के दिनों में नीतीश कुमार जिस तरह से बयान दे रहे हैं उसे देखकर लगता है कि उनके रिटायर होने का समय आ गया है और ये चुनाव नीतीश कुमार का आखिरी चुनाव हो सकता है।
तो हमने आपको दो मुख्यमंत्री के बारे में बताया जिनका ये चुनाव आखिरी है। अब कांग्रेस के बड़े नेता दिग्विजय सिंह के बारे में बताते हैं, जिनका भी ये आखिरी चुनाव है और इसका ऐलान वो खुद कर चुके हैं। दिग्विजय सिंह जो कि 77 साल के हो चुके हैं, मध्य प्रदेश की राजगढ़ लोकसभा सीट से कांग्रेस प्रत्याशी हैं और वो अपने चुनाव प्रचार में कई बार ये कहते नजर आए कि ये उनका आखिरी चुनाव है। दिग्विजय सिंह हाल ही में एक चुनाव प्रचार के दौरान कहा था कि ये मेरा आखिरी चुनाव है, मैं 77 साल का हो गया हूं, 82 साल की उम्र में चुनाव कौन लड़ेगा। मतलब उन्होंने खुद ये साफ कर दिया कि वो अब आगे चुनाव नहीं लड़ेंगे। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, जिनका भी ये चुनाव आखिरी माना जा रहा है, इस लोकसभा चुनाव में उन्होंने कांग्रेस के लिए जमकर प्रचार किया। उम्र की बात करें तो वो भी 80 प्लस के हैं। साफ शब्दों में कहें तो खड़गे इस चुनाव में जिस तरह से एक्टिव रहे हैं, चाहे वो चुनाव प्रचार के लिए अलग-अलग राज्यों में जाना हो या विपक्षी गठबंधन की मीटिंग पर रणनीति बनाना हो, खड़गे जिस तरह से मुखर रहे वो अब आगे नहीं नजर आएगा। उनकी भी सेहत अब राजनीति के लिए इजाजत नहीं दे रही है। विपक्ष के बड़े नेता जिनका नाम है शरद पवार, उनका भी अब राजनीतिक करियर समाप्त होने के कगार पर पहुंच गया है। 83 साल की उम्र में शरद पवार की राजनीति में बात वो पहली वाली नहीं रह गई। जब से अजीत पवार और शरद पवार के रास्ते अलग-अलग हुए हैं, तब से शरद पवार की हालत और खराब हो गई है और इस चुनाव में शरद पवार की इज्जत दांव पर लगी है। बारामती जो शरद पवार का गढ़ है, वहां से सुप्रिया सुले मैदान में है और अगर ये सीट शरद पवार के हाथ से निकलती है तो इस चुनाव में शरद पवार का अस्तित्व ही खत्म हो जाएगा। और जब से एनसीपी में दो फाड़ की खबरें सामने आई है, तब से शरद पवार ऐसे ही बैकफुट पर हैं और ये चुनाव उनका आखिरी हो सकता है। अब बात बीजेपी के कद्दावर नेता की करें तो राजनाथ सिंह, वो बड़ा नाम जिनका ये लोकसभा चुनाव आखिरी हो सकता है। Bharatiya Janata Party के पूर्व अध्यक्ष और मोदी कैबिनेट में मंत्री राजनाथ सिंह लखनऊ सीट से चुनाव मैदान में है। बीजेपी का गढ़ माने जाने वाली लखनऊ सीट से पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी संसद पहुंचते रहे। राजनाथ सिंह 2019 में पहली बार लखनऊ से चुनावी मैदान में उतरे थे और इस बार भी पार्टी ने उन्हें इसी सीट से मैदान में उतारा है। राजनाथ के सामने बीजेपी का गढ़ बचाए रखने की चुनौती है और पूरी उम्मीद है राजनाथ सिंह चुनाव जीत जाएंगे, पर माना जा रहा है ये उनका आखिरी लोकसभा चुनाव हो सकता है।
तो कई नेताओं की लिस्ट है जिनका retirement तय है, पर बड़ी बात यह है कि लोग इसको खुलकर सामने नहीं रखते, ना ही retirement की बात करते हैं। मोटे तौर पर देखा जाए तो इसकी कई वजह भी सामने आती है। दरअसल भारत में राजनीति बेहद आकर्षक है। राजनीति में रहने से सामाजिक जीवन में ऐश्वर्य बना रहता है, इसलिए उम्र चाहे जितनी भी हो जाए, भारतीय राजनेता ऊबते नहीं है, थकते भी नहीं है। वैसे कुछ राजनेता ऐसे भी हैं जो इतने मजबूत है कि उन्हें कोई भी हटा नहीं सकता। इसके उदाहरण में शरद पवार, जो कि देख लीजिए 80 से ज्यादा उम्र के हैं, पर अपनी पार्टी के सबसे मजबूत नेता है। इनको तो कब का संन्यास ले लेना चाहिए था। तो वहीं डीएमके प्रमुख करुणानिधि भले ही चल फिर तक नहीं पाते थे, लेकिन मरते दम तक उनकी पार्टी पर मजबूत पकड़ रही। भारत में ऐसे तमाम उदाहरण मिल जाएंगे। पर अब बात करें हमारे देश के प्रधानमंत्री की, तो इन दिनों विपक्ष को ज्यादा ही सवाल PM Modi के retirement को लेकर कर रहा है, जिस पर Amit Shah ने साफ शब्दों में संदेश दे दिया। गृहमंत्री Amit Shah ने साफ किया कि 75 साल में retirement का बीजेपी के संविधान में कोई जिक्र नहीं है। प्रधानमंत्री Narendra Modi ही अपनी तीसरी term पूरी करेंगे। 2029 तक मोदी जी ही प्रधानमंत्री बने रहेंगे और 29 के बाद भी मोदी जी ही हमारी पार्टी का नेतृत्व करेंगे। तो जो लोग पीएम के retirement पर सवाल खड़े कर रहे हैं, उनको जवाब Amit Shah ने दे दिया है। और जाते-जाते एक बात, देश में ऐसे राजनेता बहुत कम हुए जिनके retirement की कोई उम्र ही नहीं होती, और PM Modi वो नेता है, उनका कार्यकाल जैसे जैसे बढ़ रहा है, जनता उनकी दीवानी उतनी ही होती जा रही है। इस पर आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।